Hello friends, आज हम दो बहुत ही रिनोन्ड कीबोर्ड्स का कंपैरिजन करेंगे। एक्चुअली जो लोग रिकॉर्डिंग करते हैं वो जानते हैं कि रिकॉर्डिंग में स्टूडियो में MIDI Keyboards यूज़ होते हैं। फाइन, सो MIDI कीबोर्ड कौन सा लेना चाहिए फीचर वाइज या पोर्टेबिलिटी वाइज? तो यहाँ पर दो बहुत ही पॉपुलर कीबोर्ड्स हमारे पास हैं। First one is a Novation Launchkey Mini MK3 and second one is a Akai MPK Mini Play. Both keyboards do have 25 keys and that too mini keys. So हम यहाँ पर दोनों कीबोर्ड का कंपैरिजन करेंगे। उससे पहले आ, मैं आपको एक बार दोनों को ओपन करके दिखाता हूँ। तो पहले हम बात करते हैं Novation Launchkey Mini MK3 की। देखिए ये है कीबोर्ड जिसमें 25 मिनी कीज़ हैं, 16 RGB pads हैं, 8 नॉब्स हैं, रिकॉर्डिंग कंट्रोल्स हैं, ट्रांसपोर्ट कंट्रोल्स हैं। और दूसरा हमारे पास है Akai MPK Mini Play. ये देखिए, this is also very beautiful keyboard having 8 RGB pads, 5 knobs and 1 joystick also. तो ये दोनों कीबोर्ड हमारे पास हैं। अब इन दोनों कीबोर्ड को आप देख सकते हैं, दोनों both keyboard are very beautiful and दोनों की कंपैरिजन करेंगे तो कंपैरिजन करने के लिए कुछ हमारे पास पैरामीटर होने चाहिए। तो यहाँ पर बेसिकली हम इन दोनों कीबोर्ड्स की कंपैरिजन करेंगे। बेसिकली यहाँ पर हम अराउंड 12 मेजर पॉइंट्स की बात करेंगे। So let's start. First point हम यहाँ पर बिल्ट इन टोन्स की बात करते हैं। जैसा कि फ्रेंड आपको पता है कि MIDI कीबोर्ड में कोई भी बिल्ट इन टोन नहीं होती है, हमें उसको डॉ से कनेक्ट करना पड़ता है और हम VST के थ्रू उसको यूज़ करते हैं। बट यहाँ पर फ्रेंड्स क्या है कि अगर हम इस कीबोर्ड की बात करें, Akai MPK Mini Play की बात करें, तो उसमें यहाँ पर आपके पास one twenty eight, one twenty eight built in MIDI tones दे रखी हैं। फाइन, तो which is a unique feature. और इसीलिए यहाँ पर एक देखिए आपके पास एक स्पीकर भी दे रखा है, मिनी स्पीकर, because इसके अंदर टोन्स है तो स्पीकर भी दे रखा है टोन्स को सुनने के लिए। तो that is a very good feature जो नॉर्मली आपको किसी और MIDI कीबोर्ड में मिलेगा नहीं। उसके बाद अगर हम इस कीबोर्ड की बात करें तो उसमें ऐसा, ऐसी कोई भी बिल्ट इन टोन नहीं है और नॉर्मली MIDI कीबोर्ड में बिल्ट इन टोन्स होती नहीं है। तो अगर आपको बिल्ट इन टोन चाहिए, let's say basic tone चाहिए, तो इसमें आपके पास 128 बेसिक टोन्स हैं Akai MPK Mini Play में। अब हम कनेक्टिविटी की बात करते हैं। तो अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर Akai MPK Mini Play में आपको बैटरी ऑपरेटेड भी है। यहाँ पर आप, आप देखिए यहाँ पे USB है और बैटरी मोड है, जिसको आप यहाँ इस बटन से चेंज कर सकते हैं। आप USB मोड में कर सकते हैं या बैटरी मोड में कर सकते हैं। जबकि इस कीबोर्ड में ऐसा नहीं है। आ, इस कीबोर्ड में ऐसा दिया हुआ आपके पास, इसमें आप बैटरी भी प्लेस कर सकते हैं, आप सेल लगा सकते हैं जिसको आप without using any power battery से भी ऑपरेट कर सकते हैं। तो that is also very good feature.
उसके बाद अगर हम ये देखिए बैटरी के लिए आपके पास दो मोड हैं, I told you already, USB mode and battery mode. Fine friends, तो बटन से आप नेविगेट कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए हेडफोन आउट के लिए जैक दिया हुआ है, जहाँ पर आप हेडफोन को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये सस्टेन पेडल के लिए दिया हुआ है, ये आपका यूएसबी केबल के लिए दिया हुआ है जिससे आप कंप्यूटर पे कनेक्ट करेंगे इसको, और इस केबल को लगाएंगे, that means MIDI cable को लगा सकते हैं इसके अंदर आप। देखिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ, मैं देखिए लगा रहा हूँ इसको, और आपको मैं देखिए लाइट ग्लो कर गई। अभी आपका ये मिडी केबल से इसको हमने पावर दी हुई है, ठीक है। फाइन फ्रेंड्स, इसको मैंने निकाल देता हूँ मैं। इस कीबोर्ड की बात करते हैं, Novation Launchkey Mini MK3 की बात करते हैं। तो इसमें भी यहाँ पर आपके पास यूएसबी के लिए पोर्ट दिया हुआ है जिसके थ्रू आप मिडी केबल को कनेक्ट कर सकते हैं, and you can connect with your computer और लैपटॉप ऑफ व्हाटएवर। मैं लगा के दिखाता हूँ, देखिए मैंने लगा दिया और लाइट्स ग्लो कर रही हैं यहाँ पे। फाइन फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पर भी सस्टेन पेडल के लिए दिया हुआ है और यहाँ पर मिडी आउट के लिए दिया हुआ है, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है फ्रेंड्स, आपको मिडी आउट के लिए एक 5 pin DIN MIDI cable use करनी पड़ती है और उसके थ्रू आप इसको यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं दिखाता हूँ, देखिए आपको, ये देखिए नॉर्मली क्या होता है, 5 पिन डिन मिडी केबल होती है जिसके थ्रू आप अपने मिडी कीबोर्ड के आउट में लगाते हैं और दूसरे कीबोर्ड के आप मिडी इन में लगाते हैं। बट यहाँ पर देखिए ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर जो मिडी आउट केबल दी गई that is a very unique and different type of cable, और इसको ये देखिए केबल है वो, और इसको बोलते हैं मिडी ब्रेकआउट केबल। तो यहाँ पर अगर आपको कनेक्ट करना है तो यहाँ पर आपको ये मिडी ब्रेकआउट केबल यूज़ करनी पड़ेगी और ये मिडी आउट में जाएगा जो नॉर्मली ऑक्स जैसा पोर्ट दिखता है आपको। और सेकंड पार्ट जो आपका है, जो आपका मिडी डिन पार्ट है 5 पिन वाला, वो आपका दूसरे कीबोर्ड या सिंथेसाइजर में जाएगा। आप यहाँ से प्ले करेंगे और टोन इंजन आपका सेकंड सिंथेसाइजर या कीबोर्ड का यूज़ करेगा। तो that is also very unique thing. Fine friends, तो ये कंपेरिजन हम कर रहे हैं। Now come to the fourth part, fine, that is fourth major difference. अगर हम बात करें स्क्रीन की बात करें, फाइन, सो इस कीबोर्ड में देखिए आपको एक मिनी स्क्रीन दिया हुआ है, किसमें, अकाई कीबोर्ड में। मैं थोड़ा आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पे मैं आपको पावर लगा के दिखाता हूँ मैं।
ये देखिए ऑन करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे स्क्रीन दिख रही है आपको, जिसमें आपको पैरामीटर्स की वैल्यूज़ और काफ़ी हद तक काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो that is also very unique thing, आपको इस कीबोर्ड में स्क्रीन दी हुई है। फाइन। पैरामीटर नंबर फोर, हम रिकॉर्डिंग कंट्रोल्स की बात करते हैं, ठीक है। सो नोवेशन में आपके पास आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं इसको निकाल देता हूँ पहले, रिकॉर्डिंग कंट्रोल्स की बात करेंगे हम। ये देखिए रिकॉर्डिंग कंट्रोल दिया है, रिकॉर्ड का प्ले का बटन दिया है यहाँ पे आपके पास नोवेशन में। और यहाँ पर भी देखिए आप, यहाँ पर भी आपको रिकॉर्डिंग कंट्रोल दिया हुआ है, यहाँ पर आपको रिकॉर्डिंग कंट्रोल नहीं दिए हुए हैं। I am sorry, because इस कीबोर्ड में आपको रिकॉर्डिंग कंट्रोल नहीं मिलेंगे, अकाई में आपको अपने कंप्यूटर से ही ऑपरेट करना पड़ेगा। फाइन। अब हम बात करते हैं Price की बात करते हैं, ठीक है। अगर हम अकाई कीबोर्ड की बात करें, चूँकि इसमें बिल्ट इन टोन दी हुई है, तो ये मॉडल जो आपका आपका आता है अराउंड फोर्टीन थाउजेंड का आता है। दूसरा मॉडल भी आता है जो प्ले मॉडल नहीं है, जिसमें बिल्ट इन टोन नहीं होती, वो थोड़ा सस्ता पड़ता है, वो आपको अराउंड टेन थाउजेंड का मिल जाएगा। बट ये मॉडल आपको अराउंड फोर्टीन थाउजेंड का मिलेगा, because it is having the built in tone also. और अगर हम नोवेशन की बात करें तो ये आपको अराउंड टेन थाउजेंड में मिल जाएगा, but this model is not having the built in tones. तो अगर हमने आपको अभी जो पैरामीटर बताया, वन फाइव पॉइंट से बात करी मैंने आपसे, यहाँ पे बिल्ट इन टोन्स की बात करी, कनेक्टिविटी की बात करी, उसके बाद स्क्रीन की बात करी, रिकॉर्डिंग कंट्रोल्स की बात करी और Price की बात करी। तो ये हमारे फाइव पॉइंट्स हमने कवर किए। नो नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। देखिए इस अकाई कीबोर्ड में आपको एक पिच बैंड मिलता है, देख रहे हैं, मतलब ये आपका यहाँ पर जॉयस्टिक दी गई है which you use which you can use for the pitch bending and modulation. इस कीबोर्ड में आपके पास बेसिकली दो रिबन दिए गए हैं for pitch bending and modulation. तो ये डिफरेंस है दोनों कीबोर्ड में, ठीक है। वहाँ पर जॉयस्टिक दी गई, यहाँ पर आपको रिबन्स दिए गए हैं। नो नेक्स्ट पॉइंट, अगर हम पैड्स की बात करें तो अकाई कीबोर्ड में आपको एट पैड्स मिलते हैं, जिसको आप फिंगर ड्रमिंग के लिए या क्लिप प्ले करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। फाइन। और पैड का साइज़ भी थोड़ा बड़ा है यहाँ पे। और अगर आप नोवेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको सिक्सटीन आर जी बी पैड मिलते हैं, साइज़ थोड़ा सा स्मॉल रहता है यहाँ पे, ठीक है। नॉब्स की बात करें तो यहाँ पर आपके वो अराउंड फाइव नॉब्स मिलती हैं और एक वॉल्यूम नॉब मिलती है अकाई में। नोवेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको एट नॉब्स मिलती हैं। फाइन।
नेक्स्ट, अगर हम आर्प की बात करें, फाइन, तो अकाई कीबोर्ड में आपको, आपको मैं दिखाता हूँ बेसिकली, इसमें आपको एक आरपी जेटर का फंक्शन मिलता है, फाइन, और इसके साथ ही आपको यहाँ पर एक नोट रिपीट का बटन भी मिलता है। तो आर्प का बटन मिलता है यहाँ पे और नोट रिपीट का बटन मिलता है। नोवेशन में आपको आर्प का बटन मिलता है और एक बटन और मिलता है फिक्स कॉर्ड के लिए। यहाँ पर देखिए आपको टैप टेम्पो का बटन भी मिलता है, ठीक है। ऑक्टेव बटन की बात करें तो यहाँ पर अकाई में आपके पास ऑक्टेव प्लस माइनस के बटन मिलते हैं, फाइन। यहाँ पर भी आपके पास ऑक्टेव के बटन मिलते हैं, बट यहाँ पर आपको ऑक्टेव बटन के अलावा ट्रांसपोज का बटन भी मिलता है। That is also unique feature. So friends, अगर हम लास्ट पॉइंट डॉ कनेक्टिविटी की बात करें तो ये जो नोवेशन का कीबोर्ड है इसकी बेस्ट कनेक्टिविटी जो होती है वो एबल्टन के साथ होती है, फाइन, अगर आप एबल्टन यूज़ करते हैं तो। और अगर हम अकाई कीबोर्ड की बात करें तो इसकी बेस्ट कनेक्टिविटी प्रो टूल के साथ होती है, ठीक है। अब बाकी आप जो भी यूज़ कर सकते हो वो आपके लिए आपकी रिक्वायरमेंट है। सो बेसिकली फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर all the major points cover किए हैं, जिसमें से 12 पॉइंट्स अराउंड कवर किए हैं, जिसमें से फर्स्ट 5 पॉइंट आपके Major Differences हैं, बाकी आपके रिक्वायरमेंट्स पे डिपेंड करता है। और इसके अलावा इसकी और जो अगर आपको लेट से अकाई की Builtin Tones का वीडियो देखना है या क्या मैंने सॉन्ग्स प्ले किए हैं, ये सब वीडियो देखने हैं आपको, तो मैंने ऊपर आई बटन में कवर किए हुए हैं, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को रेफर कर सकते हैं। बाकी आपका डिसीजन होगा कौन सा कीबोर्ड आपको परचेस करना है। Both keyboards are the very good keyboard. Thanks for watching.